गुड मॉर्निंग एवरीवन। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके घर में सभी लोग अच्छे होंगे। अभी कोरोना केसेस के बारे में अगर हम बात करें तो काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ गया है केसेस। That means कि स्कूल खुलने के चांसेस काफ़ी बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो स्कूल जब भी खुलेगा उसके बाद से हम हमारा जो एजुकेशन का सिस्टम है वो पूरा नॉर्मल हो जाएगा। मुझे पता है कि ऑनलाइन क्लासेस करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, स्टिल हम अपना टाइम ज़ाया नहीं कर रहे हैं। एटलीस्ट कम से कम हम ऑनलाइन ही सही, थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन हम अपना टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं। बाकी दूसरे स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में हम ज़्यादा बेटर स्टेज पे हैं, क्योंकि हम रेगुलर बेसिस पे थोड़ी थोड़ी करके ही सही लेकिन पढ़ाई ज़रूर कर रहे हैं। बाकी दूसरे लोगों को शायद मौका ही नहीं मिल रहा पढ़ाई करने का, तो वो उनका ही लॉस है, ठीक है। तो आज का स्टार्ट करते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने बैलेंस डाइट के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने थोड़ी सी नई चीज़ें पढ़ी थी, जिसमें हमने दो चीज़ें इंक्लूड करी थी, एक तो डाइटरी फाइबर और दूसरा वाटर इंक्लूड किया था। उसके पहले जो हमने पढ़ा हुआ था कि जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमें अपनी डाइट में राइट अमाउंट में लेना होता है, इसी को बोलते हैं बैलेंस डाइट। आज आगे कंटिन्यू करते हैं। If the vegetables and fruits are washed after cutting और peeling them, it may result in the loss of some vitamins. तो क्या कह रहा है कि जब भी हमें फ्रूट्स या फिर वेजिटेबल्स खाना होता है तो पहले धुल लेना होता है, पहले धुलने का धुलने के बाद फिर काटना होता है। अदरवाइज़ क्या होगा, अगर आप पहले काट लोगे फिर धुलोगे तो उसकी जो ओपनिंग्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा प्रोन हो जाता है कि उसके, उसके रास्ते से जहाँ पे कटा हुआ है उस जगह से सारे के सारे न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ जो हैं वो बड़े आसानी से निकल जाएँ। यही रीज़न है कि हमें सबसे पहले चीज़ों को धुल लेना चाहिए, वेजिटेबल्स हों या फिर फ्रूट्स हों, उसके बाद ही हमें उसको काटना चाहिए ताकि उसके जो न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ हैं वो पानी के साथ में धुल ना जाएं, ठीक है। फिर आगे कह रहा है the skins of many vegetables and fruits contain vitamins and minerals. कह रहा है कि बहुत सारे ऐसे वेजिटेबल्स हैं जिनका जो स्किन है, स्किन मतलब ऊपर का जो छिलका है, जो पील है उसका, ठीक है, वो उसके अंदर भी बहुत सारे तरह के न्यूट्रिएंट्स पाए जा सकते हैं, that includes vitamins and minerals, और उसके साथ में फाइबर तो पाया ही जाता है, ठीक है। Similarly repeated washing of rice and pulses may remove some vitamins and minerals present in them. तो क्या कह रहा है कि इन the same manner अगर हमने चावल को और दाल को कुछ ज़्यादा ही ज़रूरत से ज़्यादा, या दस मतलब एक बार दो बार धुलना था, उसकी जगह हम लगातार धुल रहे हैं, तब तक धुल रहे हैं जब तक वो पूरा का पूरा बिल्कुल ही साफ़ ना हो जाए, तो उससे वो बिल्कुल साफ़ तो हो जा रहा है, लेकिन उसके साथ में जो हमने धुला था उसको पानी के साथ में विटामिन्स और मिनरल्स भी साथ में धुल के निकल जा रहे हैं। जबकि हम हमारा जो पल्सेस या फिर राइस का को खाने का पर्पज़ ही यही था कि हमें न्यूट्रिएंट्स मिल सकें। न्यूट्रिएंट्स के केस में अगर हम राइस के बारे में बात करें तो उसमें ज़्यादातर प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। दाल की हम बात करें तो उसमें ज़्यादातर करके प्रोटीन्स पाए जाते हैं। दैट मीन्स कि जो राइस है वो कार्बोहाइड्रेट रिच फूड है, फूड आइटम है, और पल्सेस जो है वो प्रोटीन रिच फूड आइटम है, ठीक है। तो अगर वो कोई भी एक न्यूट्रिएंट में रिच है और वही न्यूट्रिएंट ही धुल जाए तो फिर उस फूड आइटम को खाने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। उससे बस समझ लो पेट भरने के लिए आप खा रहे हो और उससे आपके बॉडी को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, और फ़ायदा नहीं होगा तो धीरे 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 आपके आपकी बॉडी जो है कमज़ोर होने लगेगी, और आपकी बॉडी की जो रिक्वायरमेंट्स अगर वो फुलफ़िल नहीं हो पाई तो आपका बॉडी जो है बहुत ज़्यादा प्रोन हो जाएगा तो टू डिजीज़ेस, और आपका बॉडी हेल्दी नहीं रहेगा। तो ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। यही रीज़न है कि हमें इन सब चीज़ों के के केस में, चाहे वो जो सब्जियां हैं उनको काटना हुआ, उसको धुलना हुआ, ये सारी चीज़ों में हमें बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी होती है। अगर आपके घर में अगर ये सारी बातें किसी को नहीं पता है तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप उनको ये सारी बातें बताएं, ठीक है। आगे कह रहा है we all know that cooking improves the taste of food and make it easier to digest. तो हम कुक क्यों करते हैं खाने को? इसको सबसे बड़ा रीज़न यही है कि ताकि खाना ईज़िली डाइजेस्ट हो सके। अगर हम कच्चा फूड खाएंगे तो डाइजेस्ट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जा सकता है। और दूसरा, हम खाने को इसलिए पकाते हैं ताकि उसका टेस्ट बढ़ जाए। टेस्ट बढ़ेगा तो हमें उसको खाने में इंटरेस्ट भी आएगा, और जब हम कोई भी चीज़ खाने में इंटरेस्ट दिखाएंगे तो उसका वो खाना हमें ज़्यादा लगता है। बोला जाता है कि अगर कोई खाना आपको टेस्टी लग रहा हो तो वो खाना ज़्यादा आपको बेनिफिट पहुंचाता है। इन कोई खाना आपको टेस्टी लग ही नहीं रहा है तो उसके अंदर भले ही न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ होते हैं, लेकिन वो उतना आपको बेनिफिट नहीं पहुंचा पाता है, क्योंकि उसमें कुछ बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे दिमाग की वजह से, हमारे माइंड की वर्किंग की वजह से बहुत सारी चीज़ें काम हो, काम करती हैं। तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, उसके बारे में हम अभी डिस्कस नहीं करेंगे। लेकिन आपको यही समझना है कि जो भी हम खाना खाते हैं वो पका के इसलिए खाते हैं ताकि उसका टेस्ट बढ़ जाए और दूसरा उसको डाइजेस्ट करने में हेल्प हो। आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि अगर आप मटन खाना पसंद करते हो, ठीक है, जो ज़्यादातर लोग करते हैं, जो अभी नॉन वेजिटेरियंस हैं वो ज़्यादातर लोग पसंद करते हैं। अब क्या हुआ कि अगर आप नॉन वेज खाना पसंद करते हो, वो भी खास करके मटन, तो आपको पता है कि मटन को डाइजेस्ट होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, जबकि मटन को पकाया गया। सोचो अगर कोई कच्चा मटन खाता हो या बहुत ज़्यादा अच्छे से नहीं पका हुआ मटन उसको खाता हो तो उसको डाइजेस्ट करने में कितना ज़्यादा टाइम लगेगा, जब अच्छे से पका हुआ मटन डाइजेस्ट करने में इतना ज़्यादा टाइम लग रहा है तो। तो इसी से आपको आइडिया लग सकता है कि आखिर हमें फूड आइटम्स को पकाना क्यों ज़रूरी होता है। हाँ, हम फ्रूट्स को क्यों पकाते नहीं हैं? क्योंकि फ्रूट्स जो है रिलेटिवली काफ़ी हल्के होते हैं, इनका ब्रेकडाउन होना बड़ा ज़्यादा ईजी होता है और ये बहुत ही ईजीली जो है डाइजेस्ट हो जाते हैं हमारे बॉडी के अंदर, ठीक है।
At the same time cooking also results in the loss of certain nutrients. Obviously ये तो बिल्कुल ही सही बात है, इसके बारे में आपके दिमाग में पहले से आना चाहिए कि अगर पानी में धुलने से न्यूट्रिएंट्स गायब हो सकते हैं, न्यूट्रिशनल लॉसेस हो सकते हैं, तो अगर हम खाना पका रहे हैं तो हीट की वजह से भी न्यूट्रिशनल लॉसेस हो ही सकते हैं, ठीक है। और यही रीज़न है कि हम खाने को एक टाइम तक पकाते हैं, उससे ज़्यादा हम नहीं पकाते, हम उसको जलाते नहीं हैं, ठीक है। अगर हम जलाएंगे तो सारे के सारे जो न्यूट्रिशनल उसमें वैल्यूज़ थे वो सारा का सारा उड़ जाएगा, वो सारा का सारा गायब हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है many useful proteins and considerable amount of minerals are lost if excess water is used during cooking and is then thrown away. तो क्या कह रहा है, जब हम कुक, कुक कर रहे होंगे उसमें अगर बहुत ज़्यादा हमने अगर पानी यूज़ कर लिया, अब पानी की वजह से ग्रेवी बहुत ज़्यादा हो गया, जब पानी की वजह से ग्रेवी बहुत ज़्यादा हो गया तो ऑब्वियसली आपको ग्रेवी फेंकना पड़ेगा या फिर ग्रेवी को गाढ़ा करना पड़ेगा। ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए आपको ज़्यादा देर तक पकाओगे, जितना ज़्यादा देर तक पकाओगे, पहली बात तो ये कि आपको पता है कि जो भी विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, वो उसमें ज़्यादातर करके पानी में वो आसानी से घुल सकते हैं। पानी उनको ऑलरेडी मिला हुआ था, पानी में ऑलरेडी वो घुल गए थे। अब पानी को इतना ज़्यादा टेम्परेचर मिला कि पानी जो है उड़ने लगा। जब पानी उड़ने लगेगा तो चांसेस हैं कि उसके साथ में जो उसमें न्यूट्रिएंट्स, अ, उसमें घुले हुए थे उन वो भी उसके साथ में शायद उड़ सकते हैं। तो यही कारण है कि प्रोटीन का और कम कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ मिनरल्स का भी लॉस हो सकता है, ठीक है, अगर हम पानी ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं और पानी को भा-, फिर बाद में फेंक भी दे रहे हैं तो। Vitamin C gets easily destroyed by heat during cooking. तो विटामिन सी इतना ज़्यादा, अ, समझ लो डेलिकेट है कि हल्का सा भी इसको ज़्यादा टेम्परेचर मिला, हल्का सा भी ज़्या-, ज़्यादा टेम्परेचर मिलेगा तो ये विटामिन सी सबसे पहले उड़ता है। इसका मतलब ये हुआ कि विटामिन सी का जो सोर्स है वो बहुत ज़्यादा डेलिकेट है और विटामिन सी इसलिए हम कोशिश करेंगे कि पका हुआ खाने से, जो हम फूड को कुक कर रहे हैं उस खाने से हम विटामिन सी लेने के बजाय हम रॉ फूड आइटम्स जो हम खाना पसंद करते हैं उससे विटामिन सी लेना पसंद करें, ठीक है। यही कारण है कि जो भी साइट्रस फ्रूट्स होते हैं उसमें विटामिन सी भर भर के पड़ा हुआ होता है। यही कारण है कि हम साइट्रस फ्रूट्स ज़्यादा खाते हैं। साइट्रस फ्रूट्स में क्या-क्या आते हैं, एक तो ऑरेंज हो गया, लेमन हो गया, फिर ग्रेप्स हो गए, ये सारे साइट्रस फ्रूट्स में आते हैं, ठीक है। Would it not be sensible to include some fruits and raw vegetables in our diet? Obviously, क्यों हम रॉ वेजिटेबल्स और रॉ फ्रूट्स हम क्यों अपने डाइट में इंक्लूड करेंगे? ताकि ऐसे न्यूट्रिएंट्स जो थोड़ा सा ही गर्मी पाने से उड़ जा रहे हैं, वो न्यूट्रिएंट्स तो हमें फूड को अगर हम कुक कर रहे हैं उससे तो मिलने वाले नहीं हैं। तो हमें किसी ना किसी दूसरे तरीके से लेना पड़ेगा। दूसरे तरीके से लेने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, कोई एक ऐसा फूड आइटम खाया जाए जिसको हीट करने की ज़रूरत ना पड़े। तो ऐसे केस में हम कच्चा सब्ज़ी खाते हैं, कच्ची सब्जियों में अगर आप कुछ खाना पसंद करते हो वो खा खा सकते हो, ठीक है। उसके अलावा फ्रूट्स तो हैं ही, फ्रूट्स को हम जनरली पका के नहीं खाते हैं, हम फ्रूट्स को कच्चा ही रॉ खाना पसंद करते हैं। यही कारण है कि हम फ्रूट्स को लेते हैं। और अगर आप आपको इस पे बेस एक क्वेश्चन पूछ लिया कि क्या हम जो कुक्ड फूड खाते हैं उसके साथ में रॉ फूड आइटम्स भी खाना ज़रूरी है, तो इस पे एक बहुत ही अच्छा आंसर आप लिख सकते हो कि यस, क्यों ज़रूरी है। तो उसके पीछे आप बता सकते हो कि जब भी हम फूड को कुक करते हैं तो कुछ ना कुछ न्यूट्रिएंट्स तो उड़ जाते ही जाते हैं, तो वो न्यूट्रिएंट्स हो सकता हो खाने में बचे ही ना, लेकिन वो न्यूट्रिएंट्स भी हमारे बॉडी को ज़रूरत है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि हमारे बॉडी में जितने भी न्यूट्रिएंट्स अभी तक हमने पढ़ा हुआ है, चाहे वो विटामिन्स के सारे तरह के विटामिन्स हो, चाहे वो मिनरल्स हो, चाहे वो प्रोटीन हो, फैट हो और कार्बोहाइड्रेट हो, ठीक है। तो इनमें से कुछ भी हो, सारी की सारी चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती हैं, चाहे कुछ, चाहे कोई थोड़े ही अमाउंट में ज़रूरी क्यों ना हो, लेकिन हमें वो चाहिए तो चाहिए ही होते हैं। तो जो फूड आइटम आग में पकने से ही या हल्का सा उसको टेम्परेचर मिलने से उड़ जा रहे हैं, तो वो तो हम पके हुए फूड में से तो हम, हम उसको ऑब्टेन कर नहीं सकते, पके हुए फूड से फूड से तो वो चीज़ हमें मिल नहीं सकती। तो इसलिए हमें जो है हमारे पास दूसरा ऑप्शन ये है कि हम रॉ फूड आइटम से लें, क्योंकि रॉ फूड आइटम का टेम्परेचर इतना तो होता नहीं है कि वो विटामिन सी उड़ सके। विटामिन सी एक एग्जाम्पल है, इसके अलावा और भी दूसरे न्यूट्रिएंट्स हो सकते हैं जो बहुत जल्दी से उड़ जाते हैं, ठीक है। तो यही कारण है कि हम रॉ मटेरियल्स को अपने डाइट में इंक्लूड करते हैं, और ख़ास करके यही कारण है कि हम सलाद वगैरह खूब खाते हैं। सलाद वगैरह खाना बहुत ही अच्छी बात होती है। आगे कह रहा है Boojho thought that fat would be the best food to eat. क्यों? ऑल द टाइम क्यों? क्योंकि उसको क्यों लगा कि फैट तो सबसे ज़्यादा एनर्जी देता है, तो जितना ज़्यादा एनर्जी उतना ही ज़्यादा बेनिफिशियल। लेकिन वो ये भूल गया कि जो भी बैलेंस डाइट होता है उसमें हर एक चीज़ राइट अमाउंट में होना चाहिए। अगर राइट अमाउंट से ज़्यादा या कम हुआ तो उससे हमारे बॉडी के हेल्थ पे इम्पैक्ट पड़ेगा या फिर बॉडी के ग्रोथ पे इम्पैक्ट करेगा। फिर आगे कह रहा है a katori of fat will give much more energy than a katori of carbohydrate rich food, isn't it. ये चीज़ तो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ कि अगर एक कटोरी फैट ले लो और एक कटोरी अगर कार्बोहाइड्रेट ले लो तो दोनों में से ज़्यादा एनर्जी कौन देगा? फैट देगा obviously. So he ate nothing but food rich in fats, fried food like samosa and puri, malai, rabri and peda. तो वो ज़्यादातर ऐसी चीज़ें खाने लगा जो खूब सारा फैट कंटेन करता हो और उसके अलावा बाकी न्यूट्रिएंट्स पर वो ध्यान ही नहीं दे रहा था। उसका, उसका जो है रिजल्ट क्या निकलेगा, कंक्लूजन क्या होगा?
Do you think he was right? क्या आपको लगता है क्या वो सही है? ऑब्वियसली अब अभी तक हमने जो भी पढ़ा उससे यही समझ में आता है कि नहीं, उसने बहुत गलत काम किया, क्योंकि उसने बैलेंस डाइट का जो रूल था वो फॉलो नहीं किया। No, of course not. If he can be very harmful, it can be very harmful for us to eat too much of fat rich foods and we may end up suffering from a condition called obesity. Obesity क्या है? मोटापा की एक कंडीशन है जिसको ये एक तरीके की बीमारी होती है और एक टाइम के बाद में जब आप मोटे हो जाते हो, एक एक्सटेंट से ज़्यादा जब मोटे हो जाते हो, उसके बाद आप जो है ढेर सारी बीमारियों का घर अपने पास में रख लेते हो, ठीक है। आपका बॉडी ढंग से काम नहीं कर रहा होता, आपके बॉडी के जो फंक्शंस होते हैं वो ढंग से काम नहीं कर रहे होते हैं। इसी कंडीशन को क्या बोलते हैं? ओबेसिटी। यही इस पिक्चर में दिखाने की कोशिश करी गई है, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। बाकी इन चीज़ों को वापस से पढ़ना है, रिवाइज़ करना है और रिवाइज़ बार बार करते रहना तब तक जब तक आपको ढंग से याद ना हो जाए। ये सारे टर्म्स आपको याद हो जाने चाहिए, ठीक है। बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू।